नमस्कार, निश्क्लिक में आपका स्वागत है कश्मीर में जो पंचायच चुनाव एनाउंस हुए थे उन्हें अभी फिलहाल के लिए सुरक्षा कारणों से स्थागित कर दिया गया है पर हमें ये भी याद रखना होगा कि कश्मीर में धाला 370 के खत्म हुए लगबग 200 दिन पूरे होने जारे है इन्ही सब मुद्दों पे आज बात करने के लिए हमारे साथ गौतम नावलगा जुड़े हुए गौतम निश्क्लिक में आपका स्वागत है शुरू करते हैं पंचायद के चुनावों से कि आप एनाउंस कर रहे हैं कि पंचायद के चुनाव होंगे पुरे जम्मू कश्मीर के यूनिन टेरिटरी में और फिर सुरक्षा कारणों से आप कहरे हैं कि उन्हें स्थागित कर दिया गया है तो ये अचानत से एक दिन पहले हूम मिनिस्ट्री सुरक्षा कारण क्या हो सकते हैं और इंने क्यों स्थरकित किया गए जाहिर है सुरक्षा कारण पहले भी थे मलजूद और ऐसा नहीं है कि सीट्धी सामान्य हो गई है चाहे बारत सरकार कुछ भी कहे सामान्य तो नहीं है और सामान्य होने के नाते ही उन्हें आखरी वक्त पर ये कदम उठाना पड़ा क्योंकि सेक्यूरिटी एजन्सीज ने हाथ उपर खड़ा कर दी होंगे जबकि ये पंचायत चुनाव बाइपोल्स हैं क्योंकि पिछले साल जो चुना हुए थे उनमें लगबग सतर से भी पच्चतर असी प्रतीशत जो सीटीं थी कश्मीर में उनमें किसी में इलेक्शन्स ही नहीं हो पाए थे तो उनकी पूरती के लिए ये रास्ता अपना आए जाएना था और उनका ये दिखाने के लिए दुनिया को कि देखिए हमने एक चुनाफ करवा लिया है ठीक है लिकिन इसमें प्रांचल एक जो ध्यान देने की योग बात है कि हिंदुस्तान की संस्थाएं जो हैं जो इंस्टिउशन्स हैं वो कितनी मतलब उनका कितनी बदल गई हैं वो सामने साफ देखता है मेरा इशारा है कि इलेक्शन कमिशन ने जो पहले बार ये चुनाफ करवा है थे तो उसे नौन पोलिटिकल पार्टी कि इसमें कोई पोलिटिकल पार्टी हिसा नहीं करेगा कोई किसी पोलिटिकल पार्टी के नाम पर कोई वोट नहीं मांगेगा ठीक है ये बाइपोल होने वाले थे पूरी करने के पूर्ती के लिए इसमें इलेक्शन कमिशन ने एकदम से अनौंस किया कि ये पार्टी बेसिस पर लड़े जाएंगे ठीक है तो दो चीज़ें जिस पर ध्यान देने की बागते है मतलब इलेक्शन कमिशन को किसी सिद्धान की किसी नियम कानून की कोई परवाई नहीं है सरकार जो कहती है उसी के कहने पर लग रहा है कि वो जो भी उनसे काम करवाया जाता है करवा रहा है क्योंकि जिस चुनाव को उन्होंने करवाया था नौन पार्टी बेसिस पर अब अचानक चुनाव करवा रहा है गौतम ये भी ध्यान रखना होगा कि ये सब तब हो रहा है जब लगातार सरकार पिछले 267 महीने से कह रही है कि एक तरफ हालात सामाने है वहीं दूसरे तरफ इंटरनेट पे जो क्लैम डाउन है वो बरकरार है और आप उमर अब्दॉल्ला, शाह फैजल मेंबुबा मुफ्ती जैसे लीडर्स पे पिए से लगा रहे है तो ये एक, क्या ये कहना गलत होगा कि एक क्लियर तरीके से सरकार जो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन है वैली में, जो लोग कर सकते है उन्हें एक रोकने का तरीका है उन्हें न केवल रोकने का तरीका है प्रांजल, मैं तो इस तरफ इशारा करना चाह रहा हूं कि इलेक्शन कमिश्छन इस बार अगर political party basis पर करवाना चाहती थी वो इसलिए कि कश्मीर में जो जीते हैं वो BJP के उम्मिदवार के रूप में उभर करना जिससे कि BJP अपनी विजय का पूरे बर्वादा कर सके लेकिन ये अपने आप में दर्शाता है कि स्थिती कितनी आज भी सामान्या है भारत सरकार दिल्ली में बैठके जो कुछ कहे उससे कोई मतलब नहीं है क्योंकि सुरक्षा एजनसी जो कश्मीर में नियोकते हैं वो खुद कह रही हैं कि हम यहां आठ फेज का जो चुनाव होने वाला था आठ यह मतलब अधबुद हिंदुस्तान के इतियास में अधबुद है कि एक पंचायत लेवल के इलेक्शन में बैबी आपको आठ फेजे में करवाना पड़े और उसमें भी स्रक्षा बल हाथ खड़े करते हैं जबकि वैली के अंदर आपने एक तरीके सुझे चावनी में तबदील कर रखा है पूरी चावनी में आपने लीडरों उसको बंद कर दिया जैसा प्रांजल तुम कह रहे हो कि पी-एसे में गरिफतारिया हुई है पी-एसे का तो इस जिस रूप में ठोक एक जो इस्तिमाल अगर सरकार नहीं और एड्मिनिस्रेशन ने कोई निर्ने लिया है तो हम उस निर्ने को चुनौती नहीं दे सकते हैं या उसको खारिज नहीं कर सकते हैं मतलब हम अदबुद स्थिती में है कि पूरे कश्मीर को आपने बंद कर के रखा है उसे एक चावनी में परिवर्तित कर दिया है वहां के निताओं को चाहे वो तथाकतित मुख्धारा से जुड़े हो या आजादी पसंद हो सब को बंद कर के रखा है कोई पूरे जम्मू कश्मीर में और ये ना केवल कश्मीर में जम्मू में भी भाचपा के अलावा किसी को भी काम नहीं कर दें गया जा रह ये नहीं भूलना चाहिए कि एक तरफ जब कश्मीर को इनोंने कहें तो हिंदुस्तान की उपोजिशन पार्टी के लिए बन कर रखा है कश्मीर में जो नेता हैं उनको प्यसे के अंडर डाल रखा है पर विदेश से लोगों को बुला के वहां शिकारें में घुमाया जा र गोर राष्टवादी कहती है उसे परवा केवल विदेशियों की है तो वो कहीं से ढून कर विदेशी यूरोपियन MPs को ले आती है कबीर यहां दिल्ली में जो राजदूत हैं उनके टीम्स को दो बार ले गई है लेकिन हिंदुस्तान के जो पार्लिमेंट के जो सदस्य हैं उनको आज भी नहीं जाने दिया जाता है कश्मीर में मानो वो ज्यादा मतलब विदेशियों से देशियों से उनने ज्यादा खत्रा लग रहा है और अमिर्शा कहते हैं कि अगर देश के राजनेता जाना चाहें तो हम उन्हें परमीशन देंगे ऐस इफ ये कोई एक प्रति जारदारे ही सामने आती है कि उन्हें विदेशि क्या सोच रहे हैं और उनको प्रभावित करने के लिए क्या करना है उस पर ज्यादा जोड़ दिया जा रहा है बनस्पत कि हिंदुस्तानियों को आप समझाएं या उनको असलियत के बारे में बावस्ता होने से न रोका अखंड हिसा बना लिया है, दूसरी तरफ आप हिंदुस्तानियों को ये कश्मीर में जाने से रोक रहे हैं, तो ये तो इनका जो पाखंड है, जो हिपोक्रिसी है, वही दर्शाथ की है. गौत्म, एक तो बात ये हो गई वहाँ के पॉलिटिकल सिच्वेशन की, पर हमें साथ-साथ याद रखना होगा कि जम्मू कश्मीर एक रीजिन है, लद्दाग भी एक सेपरेट यूजिन तरिट्री है, आज ही ऐसी खबरे आ रही हैं कि कारगिल जैसे इलाके में आप राशन किया वो तो टूजी है, टूजी तो जैसा कि बार बार इस बात का सफाया दिया गया है, बतलाया गया है कि टूजी से कोई बहुत फरक नहीं पड़ता है, और वो इतना स्लो है कि जो खा आज के युग में, जिस तरह की चीजें लोगों को चाहिए, वो उपलब नहीं हो पा आज अवेलिबल हैं, ठीक है, उसमें से भारत सरकार ने चौदा सो के करीब वाइटलिस तयार की है, तो खुद ही हम समझ सकते हैं कि कितना मतलब तूजी इंटरनेट खोलने का, चालू करने का, और केवल चाड़ सो, चौदा सो या साड़े चौदा सो के करीब वेब साइट इसका एकसेस करने का, मतलब के एक मजाग के रूप में ये है, दूसरी तरफ, मतलब लदाक की जो बात कर रहे हैं, मतलब ये सुविधाय उपलब नहीं है, राशन कार्ट की तुमने बात करी लेकिन दूसरी तरफ ये भी देखिये, लदाक में ये पिछले अभी दो या ती 45-1 के अंतरगत मिलती थी, मतलब उनके जमीन और उनकी नौकरियां सुरक्षित होने की, उनके लिए मतलब पूरे लदाक कारगील के इलाके को एक विशेश दर्जा दिया जाए, उसके मांग को लेकर है, जिसका मतलब है, कि जो शुरू में इसके खारिच करने के पक्ष में खड़े थे और आये थे, आज वो भी ये प्रशन उठा रहे हैं, कि इससे तो हमारा वजूद आज खत्रे में है, तो ये स्थिती है, दूसरी तरफ एक और चीज है प्रांजल, मतलब जम्मू की जो हालत है, बहुत बुरी है, मतलब उसका सही ख़बर हिंदुस्तानी मीडि लोगों तक पहुचा नहीं रही है, लोग परिशान है जम्मू में, क्योंकि फैक्रिया बंद हो रही है, नौक्रिया नहीं मिल रही है, बिजनेस ठप और व्यापाट ठप होने के कारण, और ट्रांस्पोर्टेशन पर भी जो एक जो पाबंदिया लगी है उसके चलते, लो कि सरकारी नुमाइंदे हैं, ये सरकारी नुमाइंदे भी जिद्द दिल्ली आएं और उन्होंने मिनिस्टर से बात करी, तुम्हें पता हैं उन्होंने क्या का, उन्होंने का आप कह रहे हैं कि हम विकास लाने वाले हैं, हम विकास लेकर आए हैं, और विकास का काम बड़ी तेजी से चल रहा है उन्होंना चुनौती दी उन मिनस्टर्स को कि आप आईए दिखाईए हमें कि कश्मीर जम्मू कश्मीर में कहां विकास हो रहा है और गौतम ये तब हो रहा है जब जम्मू कश्मीर एक model state of development के रूप में उभर सकता था क्योंकि indicators अगर हम देखें तो ये जो पूरा भाजपा और सरकार का कहना था कि जम्मू कश्मीर में development नहीं है health के indexes अच्छे नहीं है education के indexes नहीं है उस मामले में जम्मू कश्मीर कई मामलों में even गुजरात से भी better होता है जो social capital जो investment किये गए है social sector में जो कि बहुत महत्वपून है आज दिल्ली के चुनाफ देखने के बाद तो हम सबको यकीन होना चाहिए उस लिहाद से अगर देखा जाए तो जम्मू कश्मीर लद्दा की जो स्थितिय है हिंदूस्तान में वो कई गुना बहतर है इन मतलब वो गुजराच से तो कई गुना बहतर है मतलब शिक्षा, हेल्थ, ये जो indicators हैं मतलब सबको ये उपलब करवाना, सबके लिए access होना और बड़े मामूली रकम पर ये उपलब होना ये अपने आप में एक खास चीज़ है और इस पर करीब 50 साल का एक एतियास है उसके पीछे तो इन सब को आप नजर अंदाज नहीं कर सकते हैं तो अगर मुदी सरकार का ये कहना है कि हम कोई परिवर्तन लाने जा रहे हैं और विकास करने जा रहे हैं तो आप बताईए ना कि किस तरह का विकास करेंगे जब कि ये विकास तो वहां पहले से मवजू था अब उसको तोड़ कर उसको नस्ट करकर अगर दुबारा कुछ नया लाने जा रहे हैं जिस तरीके से आयूश्मान भारत के नाम पर वह हिंदुस्तान में ला रहे हैं जिसको सब को पता है कि ये इतना बड़ा भारी एक बोज अपने सर पर होने वाला है आने वाले वार्शों में अगर इस तरह की स्कीम लेकर आ रहे हैं तो कश्मीरियों का कोई कल्यान ने होने वाला है शुक्रिया गॉतम हमसे बात करने के लिए और जैसे ही ये डेवलोपमेंट्स होते रहेंगे हम लगातार इन सब बुद्धों पर आपके पास वापस आते रहेंगे धन्यवाद निउस्क्लिक देखने के लिए धन्यवाद